सबका हमारे channel agriculture point में। और आज मैं दोस्तों फिर से हाजिर हुआ हूँ। आज BSc agriculture 4th semester का जो नेक्स्ट पेपर हुआ है Poultry Production And management का, उसका मैं solution पेपर लेकर आया हूँ। चलता हूँ, मिलाता हूँ। मेरी सीरीज जो है सी है, आपकी यदि सी है तो इसी अकॉर्डिंग में मिला सकते हैं, वरना आप चेंज करके मिलाएंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक की तरफ। अंडा देने वाली मुर्गी के दाने में ग्रिड का प्रतिशत होता है तो दोस्तों कितना होता है? डेढ़ परसेंट होता है। Option B is the right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कड़कनाथ कहाँ की नस्ल है? तो दोस्तों कड़कनाथ जो होती है मध्य प्रदेश की होती है। ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रानीखेत बीमारी के लिए प्रथम टीकाकरण की आयु कितनी थी? तो दोस्तों एक से सात दिन होती है। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बटेर के अंडे का औसत वजन होता है तो दोस्तों कितना होता है? सौ ग्राम होता है। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मुर्गे के मांस का ड्रेसिंग प्रतिशत होता है तो दोस्तों कितना होता है? सत्तर से बहत्तर परसेंट होता है। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अंडा देने वाली मुर्गी को प्रतिदिन आहार की आवश्यकता होती है तो कितनी होती है दोस्तों? सौ से एक सौ बीस ग्राम होती है। ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मुर्गी का कौन सा समूह सफ़ेद अंडा देता है? तो दोस्तों मेडिटेरियन समूह की जो मुर्गी होती है वो सफ़ेद अंडा देती है। ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मुर्गी बिछावन कौन से विटामिन का एक अच्छा स्रोत है? तो दोस्तों कौन सा? ऑप्शन बी राइट होगा, vitamin B twelve. Next question आता है, सी आर डी रोग किसके कारण होता है? तो दोस्तों किसके कारण होता है? ये जीवाणु के द्वारा होता है। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से बड़ा यकृत रोग है तो कौन सा है दोस्तों? कॉक्सीडियोसिस है। ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मुर्गी के अंडाशय में कितने छोटे अंडाणु पाए जाते हैं? तो दोस्तों नब्बे से नौ सौ से छः सौ, छत्तीस सौ पाए जाते हैं। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कॉक्सीडियोसिस रोग किसके कारण होता है? तो दोस्तों ये प्रोटोजोआ के कारण होता है। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अंडे का खोल परसेंट होता है तो कितना खोल परसेंट होता है? ग्यारह परसेंट होता है। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कुक्कुट कुक्कुट पक्षी के लिए सिर पर गहरे लाल रंग के मांसल भाग को कहते हैं तो दोस्तों क्या कहते हैं? कॉम्ब कहते हैं। ऑप्शन बी राइट होगा, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मुर्गी के बच्चे को कहते हैं तो क्या कहते हैं? मुर्गी के बच्चे को चेक कहते हैं। ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, चूजा निकालने की मशीन को कहा जाता है तो चूजा निकालने की मशीन जो होती है उसको दोस्तों कहा जाता है इंक्यूबेटर कहा जाता है। ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलता हूँ, मांस का लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो दोस्तों इसमें ऑप्शन सी राइट होगा, मायोग्लोबिन के कारण, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पिंजरा पद्धति में एक मुर्गी के लिए स्थान पर्याप्त है तो कितना दोस्तों? ऑप्शन डी राइट होगा, टू पॉइंट फाइव से तीन वर्ग मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, जब मुर्गी अंडों में बैठकर उन्हें सेने की इच्छा रखती है तो क्या कहते हैं? कुड़क मुर्गी। ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अंडे मुर्गी में अंडा देने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो ओविपोजिशन कहलाती है। ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, गंबारों को इस रूप में भी जाना जाता है तो किस रूप में गंबारों को जाना जाता है? आईबीडी के रूप में। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट आता है, मुर्गी की किस नस्ल को काला मासी या काला मांस के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों ये कड़कनाथ जो होती है इसको काला मांस के नाम से जाना जाता है और ये मध्य प्रदेश की है, तो ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, एक फीड होजर पर्याप्त है तो कितने के लिए? तो दस मुर्गियों के लिए पर्याप्त है, तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, अंडे में पाया जाने वाला जल परसेंट है तो कितना परसेंट? छाछठ परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है, आठ सप्ताह की आयु तक मांस के उद्देश्य से पाले जाने वाले नर नर पक्षी होते हैं तो बॉयलर होते हैं, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बत्तख के अंडे की ऊष्मायन अवधि होती है तो कितनी होती है? अट्ठाईस दिन की होती है, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निषेचित अंडे के लिए भंडारण तापमान होता है तो कितना होता है दोस्तों? इसमें दोनों ऑप्शन ही सही हैं, यदि जो एग्जामिनर चाहेगा वो सेलेक्ट करेगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, गहरी बिछावन पद्धति के लिए सर्वश्रेष्ठ बिछावन सामग्री कौन सी है? तो दोस्तों धान की भूसी है, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मुर्गी आहार के लिए सबसे लोकप्रिय अनाज है तो कौन सा है दोस्तों? मक्का है, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत में मुर्गी पालक के जनक कौन है? तो दोस्तों डॉक्टर बी वी राव हैं, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, आईसीएमआर द्वारा प्रतिवर्ष अंडा खाने की संस्तुति है तो कितनी है? एक सौ बयासी अंडा, तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, सर्वाधिक अंडा उत्पादक राज्य है तो दोस्तों सर्वाधिक अंडा उत्पादक राज्य जो है वो आंध्र प्रदेश है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट आता है, मुर्गी के एक सामान्य अंडे के ऊर्जा प्राप्त होती है तो कितनी? तो 80 कैलोरी प्राप्त होती है, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अंडा उत्पादन है तो प्रति सौ मुर्गी पर कितने नर की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों दस, इसमें जो होगा दस नर की आवश्यकता होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, अंडा देने के लिए विश्व प्रसिद्ध मुर्गी की नस्ल है तो कौन सी है? सफ़ेद लेगहॉर्न होगी, वाइट लेगहॉर्न, तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रौढ़ नर मुर्गी को कहा जाता है तो कॉक कहा जाता है, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कृषि और प्रसंस्करण खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण की स्थापना कब की गई? तो उन्नीस सौ पचासी में की गई थी, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से अंडा देने की वाली बतख की नस्ल है तो कौन सी है दोस्तों? ये खाकी कैम्पलर कैम्पबेल है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कुक्कुटशाला में एक बॉयलर के लिए कितनी जगह होनी चाहिए? तो एक वर्ग फुट होनी चाहिए, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, गहरी बिछावन पद्धति में अंडा देने वाली मुर्गी को कितने स्थान की आवश्यकता होती है? तो इसमें जो है ऑप्शन बी राइट होगा, डेढ़ से दो वर्ग फीट। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मुर्गियों की चोंच काटने का उद्देश्य होता है, ऑप्शन डी राइट होगा सभी इसमें से। पंख नोचना नियंत्रित करने के लिए, दाने की बर्बादी रोकने के लिए, स्वजाति अवक्षण नियंत्रित करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कैंडलिंग की क्रिया किससे संबंधित होती है? तो अंडे की आंतरिक परीक्षण के लिए, तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कैरी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों कैरी जो है इज्जत नगर बरेली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, चिकन मांस में प्रोटीन प्रतिशत होता है तो कितना होता है दोस्तों? इक्कीस परसेंट होता है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बधिया मुर्गा कहलाता है तो बधिया मुर्गा जो होता है कैपेन कहलाता है दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन है तो वह स्थान जहाँ डिम्ब निषेचित होता है क्या कहलाता है? तो ऑप्शन सी राइट होगा, अंडवाहिनी तथा इन्फाडिबुलम। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सैंतालीस नंबर, क्रेजी चिक रोग किसकी कमी से होता है? तो दोस्तों ये विटामिन ई की कमी से होता है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कुक्कुटशाला में बिछावन में नमी प्रतिशत है तो कितना दोस्तों? आठ से बारह परसेंट, डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंडा बनाने में कितने घंटे लगते हैं? तो अंडा बनने में जो होता है दोस्तों पच्चीस घंटे लगते हैं, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों किस वर्णक के कारण मुर्गी की त्वचा का रंग पीला हो जाता है? तो जेंथोफिल के कारण हो जाता है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है मुर्गी के दोहरे उद्देश्य वाली नस्ल है तो कौन सी दोस्तों है? मिनोरका है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अंडे की जर्दी में वसा परसेंट होता है तो कितना होता है? बत्तीस पॉइंट पाँच होता है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है उष्मायन के दौरान इंक्यूबेटर का तापमान होता है तो कितना होता है दोस्तों? सौ से एक सौ दो डिग्री सेंटीग्रेड इसमें लिखा है दोस्तों, लेकिन इसमें फ़ारेनहाइट होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है मुर्गी के अंडे की उष्मायन अवधि होती है तो कितनी होती है? इक्कीस दिन की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बॉयलर स्टार्टर में प्रोटीन परसेंट होता है तो कितना होता है दोस्तों? बाईस परसेंट होता है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अंडा देने वाली मुर्गी के राशन में ऊर्जा परसेंट होता है तो कितना होता है दोस्तों? छः छब्बीस सौ कैलोरी होता है, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बूडर का तापमान पहले सप्ताह में होना चाहिए तो कितना होना चाहिए? तिरानबे से पंचानबे डिग्री फ़ारेनहाइट होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है कुक्कुट मांस को कहते हैं तो कुक्कुट मांस को दोस्तों वेरी सिंपल क्वेश्चन है, चिकन कहते हैं, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है नर बतख कहलाती है तो क्या कहलाती है? ड्रैग कहलाती है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन दोस्तों आ गया है, एक वर्ष से कम उम्र के नर मुर्गे को कहा जाता है तो दोस्तों क्या कहा जाता है एक से कम उम्र के? तो कॉकरेल कहा जाता है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक अवश्य ही करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। दोस्तों एक वीडियो मैं आज बहुत ही सरप्राइज डालने वाला हूँ, वो आप देख लीजिएगा, वो आपके लिए बहुत ही बेनिफिट होगा।